हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं हैंगिंग बास्केट तैयार करूँगी और सब करनी है मुझे वेस्ट मटेरियल से। तो इसमें मेरे पास जो डब्बे हैं, बोतल हैं, उनसे मैंने पहले से बना के तैयार भी कर रखी थी, लेकिन इनको मैंने अलग से रखा हुआ था। तो आज फ्रेंड्स मैं इनको दोबारा से बनाऊँगी और आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो जब भी हम प्लास्टिक की बोतल या प्लास्टिक के गमले या प्लास्टिक के डब्बे पे हम कलर करते हैं तो फ्रेंड्स मैं बताऊँगी कि मैं कौन सा कलर यूज़ करती हूँ। मेरे से आप लोग पूछते हो कि आप कौन सा कलर यूज़ करती हो तो ये देखिए एशियन का ये पेंट है मेरे पास। तो ये प्लास्टिक के डब्बे या गमले या बोतल के ऊपर हम करते हैं तो ये जल्दी से ख़राब नहीं होता है और बहुत ज़्यादा दिन तक ये चलता है फ्रेंड्स। तो इसीलिए हमें जब भी कलर करें तो हम अच्छी क्वालिटी का कलर करें जिससे कि हमारे प्लांटर ज़्यादा दिन तक अच्छे रहें, ख़राब ना हो और हमारी मेहनत भी बच जाए। तो इनके ऊपर पहले से मैंने कलर किया हुआ था फ्रेंड्स, लेकिन ये जो है कितने दिन हो गए, कम से कम एक साल से ज़्यादा हो गया है, अब इनका कलर ख़राब होने लगा है। और फिर मैंने ये जो साइकिल वाली एक दीवार डेकोरेट की है तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर मुझे इनको लगाना है तो मैं इनके ऊपर दोबारा से कलर कर देती हूँ और इनको मैं यहाँ पर सबको हैंग करूँगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए जो भी ये इमोजी इनके ऊपर बने हुए हैं तो इमोजी को मैं ऐसे ही बने रहने दूँगी और इनको जो है येलो कलर से कलर कर दूँगी। और इसके ऊपर जो ब्लैक कलर से मैंने इसके फेस बनाया हुआ है तो ये ब्लैक कलर से इसका फेस दोबारा से बना दूँगी। ये देखिए आप देख सकते हैं कि जगह जगह से इसका कलर ख़राब हो गया है, नीचे से ये वाइट कलर का निकल रहा है, तो ये देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो आज मैं इन सभी अपने जितने भी मेरे ये डब्बे हैं, ये देखिए सभी ये फ्रेंड्स जो चमनप्राश होता है, चमनप्राश के डब्बे हैं, कोई बोनमीटा के डब्बे हैं, जो किचन में हमारे डब्बे आते हैं, तो ये सब वही आज मैं पूरी जितने भी प्लांटर आपको दिखाऊँगी, सारे प्लांटर बोतल और डब्बों के ही दिखाऊँगी आज। तो ये सब वेस्ट मटेरियल है फ्रेंड्स, और इनमें आप प्लांट भी देख सकते हैं, सारे ही प्लांट मेरे बहुत ही अच्छे चल रहे हैं, कोई भी प्लांट हमारा ख़राब नहीं होता है। बस ध्यान इतना रखना है फ्रेंड्स, सभी में आपको होल बनाने होते हैं, नीचे होल बना के रखेंगे तो पानी आराम से जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा और हमारे प्लांट भी अच्छे रहेंगे और उनकी प्लांट की जड़ों को हवा भी मिलती रहेगी। तो ये देखिए इसके अंदर भी जो है स्नेक प्लांट मैंने लगा रखा है, तो सभी प्लांटर आप देखेंगे, ये देखिए ये भी एक किस डब्बे का ही प्लांटर बना हुआ है देखिए फ्रेंड्स। तो मैं जितने भी आज प्लांटर आपको दिखाऊंगी ये सारे के सारे बोतल और डब्बों से ही बने हुए हैं। तो इनके सभी के ऊपर मैं आज कलर कर रही हूँ और कलर करके ये देखिए आप देख सकते हैं कि प्लांट देखिए आप कितने इनके प्लांट एकदम हेल्दी प्लांट है, सारे ग्रीन दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल अच्छे से। तो ये देखिए मैंने येलो कलर तो सब पे कर दिया है फ्रेंड्स, अब मैं जो है दूसरा कलर करूँगी। ये रेड कलर है, तो चार गमले ये मेरे रेड कलर के और चारों ही आप देख सकते हैं डब्बे हैं। और मैंने इन्हें बनाया किस तरीके से फ्रेंड्स, जो इनके ढक्कन होते हैं ना, वो ढक्कन मैंने नीचे की तरफ इसके चिपका रखे हैं। ये देखिए स्टैंड की जगह मैंने यूज कर रखे हैं सभी के ढक्कन। ढक्कनों को मैंने किसी के भी फेंका नहीं है और उनमें मैंने होल बना रखे हैं। उससे क्या है कि नीचे की जो है स्टैंड की तरह वो यूज़ हो रहे हैं और होल भी उसमें ऊपर खुले हुए हैं। तो बहुत ही अच्छे प्लांटर बन के तैयार हो जाते हैं और ये प्लांटर हमारे बहुत ज़्यादा मज़बूत रहते हैं फ्रेंड्स, ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होते और हमारे गमलों की भी बचत हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये सब इसमें फाइकस के प्लांट लगे हुए हैं जो मैंने आपको दिखाए थे, जो मैंने कटिंग से तैयार किए हुए हैं, तो ये सब इसी डब्बों में लगे हुए हैं। फ़िलहाल तो ये इसी में अच्छे चल रहे हैं, थोड़े और बड़े होंगे तब मैं इनको दूसरे गमले में शिफ्ट कर दूँगी फ्रेंड्स, लेकिन जब तक ये इसमें चल रहे हैं तो चलते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे ही प्लांटर जो है सब वेस्ट मटेरियल से ही मैंने बना रखे हैं और मेरे गार्डन में आप देख सकते हैं कि बहुत सारा वेस्ट मटेरियल का मैं यूज करती हूँ फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आपके पास भी जो डब्बे हों, बोतल हों, कुछ भी सामान हो एक्स्ट्रा, तो आप उन सब चीज़ों को यूज करके अपने बगीचे में लगा सकते हैं। तो आज मेरा ये कलर का काम हो रहा है फ्रेंड्स, तो मैं कलर करके सभी डब्बों पर, और इनके ऊपर जब ये कलर हमारा सूख जाता है फ्रेंड्स तो एक दिन इनको सूखने में लगता है। जैसे कि मैं आज करके रखूँगी इन पे सब पे ये ऑयल पेंट, तो ये कल सूख जाएगा, आज तो नहीं सूखेगा, कल सूख जाएगा। और जब ये कल सूख जाएगा तो उसके बाद मैं फिर इसके ऊपर डिज़ाइन बनाऊँगी फ्रेंड्स, क्योंकि खाली सिंगल ऐसे भी अच्छे लगते हैं, कलर ना करें तब भी अच्छे लगते हैं, लेकिन फ्रेंड्स क्या होता है कि थोड़ा सा जो है कलर करके हम उसके ऊपर कोई डिज़ाइन बना लेते हैं तो ज़्यादा सुंदर लगते हैं देखने में। तो आप देख सकते हैं ये मैंने कलर किया था तो सारे के सारे मेरे डब्बे सूख गए हैं फ्रेंड्स। अब सूख गए हैं तो सूखने के बाद अब मैं इनके ऊपर थोड़ा सा अगले दिन का हो गया है मेरा, तो अगले दिन मैं अब इनके ऊपर डिज़ाइन बनाऊंगी बैठ के। तो ये देखिए ये तीन बोतल हैं फ्रेंड्स, इनके ऊपर भी मैंने जो है पहले मैं ये इमोजी बना लेती हूँ। ये देखिए इमोजी जो मेरे बने हुए हैं तो मुझे ज़्यादा टाइम तो इनमें लगेगा नहीं, इन्हीं के ऊपर से बस मुझे दोबारा से कलर करना है, क्योंकि मैंने येलो कलर किया था तो ब्लैक को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था कि इसको जो है मैं बाद में इसके ऊपर से दोबारा से करूँगी तो ये अच्छे से हो जाएगा। तो ये मेरा आज का जो है थोड़ा सा टाइम इस चीज़ में बच जाएगा फ्रेंड्स। बस दोबारा से मुझे जो है इसके ऊपर कलर करना है ये ब्लैक। तो ये देखिए, तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आप इसके ऊपर कोई किसी का फेस भी बना सकते हैं या कोई आपको डिज़ाइन बनाना है तो आप डिज़ाइन बना सकते हैं, जो भी आपकी मर्जी हो आप कुछ भी बना सकते हैं दूसरे कलर से, तो वो बनाने के बाद में ज़्यादा सुंदर लगता है। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स मैंने तो ये देखिए इस तरह से मैंने इनको जो पहले बने हुए थे इसके ऊपर देखिए कुछ भी नहीं बना हुआ था, तो इसके ऊपर मैं फेस बना दूँगी। ये थोड़ा सा मैं काम करती रहती हूँ तो पता नहीं चल पाता है, देखिए थोड़ा ऊपर हो रहा है लेकिन मैं इस पर फेस बना रही हूँ।
ये भी डब्बा है और उसके नीचे भी मैंने ढक्कन लगा रखा है फ्रेंड्स। नीचे की साइड उल्टे करके ये मैंने सारे प्लांटर बना रखे हैं क्योंकि ऊपर का, नीचे का हिस्सा ऊपर ऊपर का हिस्सा नीचे कर रखा है सभी का प्लांटर का। ये देखिए ये बोतल है, इस बोतल से पहले मैंने इसके ऊपर दूसरा कलर किया हुआ था और अब मैंने इसके ऊपर दूसरा कलर कर दिया है। इसके ऊपर कुछ भी नहीं, बस सर्कल बना दूँगी छोटे छोटे से गोले बना के ब्लैक कलर से। तो इसी तरह से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद हो फ्रेंड्स आप बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा डिज़ाइन बनाया है मैंने, लेकिन देखने में सुंदर लग रहा है। तो इसी तरीके से जो है कोई भी डिज़ाइन आपको जो पसंद हो आप बना सकते हैं। देखिए सभी के ऊपर मैं इसी तरह से बना दूँगी। और ये रेड कलर के हैं फ्रेंड्स, रेड कलर पर मैंने वाइट कलर कलर के सर्कल बना दिया और ब्लैक, येलो कलर पर ब्लैक कलर के तो इस तरीके से बना दिए हैं। और ग्रीन कलर पर भी दो कलर से बना दिए हैं तो वो भी जो है देखने में सुंदर लग रहे हैं। ये देखिए इस पर मैंने इस तरीके से बना दिए हैं, बहुत ही आसान आसान से बना दिए हैं और ये देखने में अच्छे लग रहे हैं फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद हो आप बना सकते हैं। और मैंने सारे के सारे अपने प्लांटर तैयार कर लिए हैं। अब क्या काम रहा फ्रेंड्स, अब इनमें बनाएंगे हम पीछे हॉल। और हॉल बनाने के बाद फ्रेंड्स इनको हम दीवार पर लगाएंगे। तो अब मैं फ्रेंड्स अब की बार जो है अपने जितने भी हैंगिंग लगाऊंगी तो उनमें मैं सुतली रस्सी कुछ भी नहीं बांधूंगी। और ये देखिए तीन प्लांटर मैंने अलग से बनाए थे तो इनको भी मैं इनके ऊपर फेस बना दूंगी, ये रखे हुए थे। इनका भी, इनके ऊपर भी मैंने फ्रेंड्स ऑयल पेंट किया हुआ है। ऑयल पेंट हमारा ज़्यादा चलता है, जल्दी से ख़राब नहीं होता है। तो इसीलिए आप जो है पहले और, और जो इनके ऊपर मैं डिज़ाइन बना रही हूँ ये मेरे फैब्रिक कलर हैं, ये ज़्यादा दिन तक चल जाते हैं। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आप जो भी डिज़ाइन आप बनाना चाहे बना सकते हैं। तो मैंने तो इस तरीके से ये डिज़ाइन बना दिया है, ये रैबिट बना दिए हैं। ये देखिए देखने में ये भी अच्छे लगेंगे।
फटाफट से बन गए, ये देखिए हो गए तैयार। तो इस तरीके से इसके जो है कान पर भी मैंने ब्लैक ही कलर कर दिया यहाँ पर भी। तो ये भी मेरे बन के तैयार हो गए हैं। देखिए तीनों मेरे बन के तैयार हो गए फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप कोई भी डिज़ाइन सभी प्लांटर मेरे बन के रेडी हो गए फ्रेंड्स। अब आप देखिए ये दीवार, इस टाइम दीवार जो है मैंने कलर से तो डेकोरेट कर दी थी। अब इसके ऊपर मैं यहाँ पर प्लांटर लगाऊँगी अपने जो मैंने तैयार किए हैं। तो मेरे प्लांटर भी तैयार हो गए हैं, ये रहे सारे सूख गए हैं और अब मुझे इनको इन दीवार के ऊपर लगाना है फ्रेंड्स। तो कील तो मैंने पहले से ही लगा रखी है और इन सभी के बीच में मैंने हॉल भी कर रखे हैं जो जहाँ पर मुझे टांगना है। तो अब देखिए सामने मैंने दीवार पर सारे ही अपने प्लांटर लगा दिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ से दिखा रही हूँ, ये डब्बे के दो प्लांटर हैं और इनमें मैंने कोई भी सुतली या रस्सी नहीं बांधी है। जो भी एक कील के सहारे से ये सारे के सारे मेरे टंगे हुए हैं, क्योंकि गिलहरी सारी सुतली काट देती है, सारी रस्सी काट देती है और मेरे सारे प्लांटर नीचे गिर जाते हैं। तो इसलिए मैंने इनको सबको जो है कील पर हैंग किया है। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं सारे के सारे लगे हुए फ्रेंड्स। और इसमें आप देख सकते हैं सारे के सारे प्लांटर मेरे बोतल से, ये देखिए छोटी छोटी सी बोतल है, इससे मैंने कटिंग की। ये देखिए आप विनका का प्लांट देख सकते हैं कितना बड़ा है, कितना अच्छा प्लांट चल रहा है। तो बहुत सारे व्यूवर्स कहते हैं कि हमारे प्लांट तो छोटे छोटे गमलों में चलते नहीं हैं, लेकिन आप मेरे देख सकते हैं छोटे छोटे से ये मेरे गमले हैं, इनमें सभी में कितने सुंदर प्लांट चल रहे हैं। और सभी प्लांटर, जितने भी प्लांटर मैं आपको दिखाऊंगी सभी मेरे डब्बों के और बोतल के ही बने हुए हैं। ये भी देखिए ये बोतल प्लांटर है, इसमें देखिए कितना बड़ा में ये प्लांट हो रहा है, देख सकते हैं आप। ये देखिए फ्रेंड्स, छोटे से डब्बे में ये जो है वाइन चल रही है और इसमें पत्थर चट्टे का पेड़ है और ये वाइट रिंग जू है, देखिए कितनी बड़ी हो रही है यहाँ पर इसमें। तो सभी प्लांट आप देख सकते हैं कितने अच्छे से चल रहे हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आप भी बहुत सारे ये इसमें पर्पल हार्ट है, देखिए कितना बड़ा हो रहा है छोटी सी बोतल में, और ये फाइकस है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स मैंने अपनी सभी बोतल में सभी जो मेरे डब्बे हैं कितने हैं, मैंने सभी में प्लांट लगा रखे हैं और बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं। तो इसी तरह से आप जो है ये बोतल और डब्बों से प्लांटर बना करके दीवार पर हैंग कर सकते हैं। देखिए दीवार भी हमारी देखने में कितनी सुंदर लग रही है और प्लांटर भी हमारे सारे बन के तैयार हो गए और पूरे में लग के भी तैयार हो गए फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से मैंने जो है इस दीवार को डेकोरेट कर दिया है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। देखिए कितनी सुंदर लग रही है पूरी की पूरी वॉल, मैं आपको दूर से दिखा रही हूँ अब, ये देखिए। फिर मिलूँगी फ्रेंड्स अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Okay bye.